Hello friends, today we will discuss about chemical reaction and equation. Class tenth का चैप्टर chemistry का है ये। uh, इसको आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे CHEMICAL REACTION AND EQUATION। Basically अगर हम CHEMICAL REACTION की बात करें, स्टार्ट करते हैं CHEMICAL REACTION से। CHEMICAL REACTION की बात करें uh, तो CHEMICAL REACTION एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें हम न्यू प्रोडक्ट को विद न्यू प्रॉपर्टी के साथ में हम फॉर्म करते हैं। न्यू प्रॉपर्टी भी उसमें फॉर्म होती है और न्यू प्रोडक्ट भी इसमें फॉर्म होता है जब हम कोई भी रिएक्शन करते हैं, कोई भी केमिकली रिएक्शन कराते हैं। तो अगर हम इसके एग्जांपल्स की बात करें तो कैसे करेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको डिफाइन करें तो फिर कैसे करेंगे? The chemical reaction are the process which is new product form with new property. Let's take some example. जैसे द जैसे magnesium plus oxygen is equal to magnesium oxide. तो इसमें जो मैग्नीशियम है वो मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन जो है वो क्या है, बेसिकली ये रिएक्टेंट है, uh, क्योंकि ये आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। तो इसमें जब हम कंबाइन कराएँगे तो ये क्या बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा एक, और वो क्या होगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड। सो अगर हम इसको डिफाइन करें, ये टू हमने अभी मेन पॉइंट पढ़े थे, the substance which take part in the chemical reaction वो क्या होता है, reactant, and then the new substance produce as a result of a chemical reaction वो क्या होता है, रिएक्ट प्रोडक्ट, सॉरी वो क्या होता है, प्रोडक्ट। तो uh, हमने अभी एग्जांपल लिया था, the burning of magnesium in air to form magnesium oxide is an example of chemical reaction. ये किसका एग्जांपल था, CHEMICAL REACTION का। नाउ आइए जानते हैं अब CHEMICAL REACTION के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होते हैं। CHEMICAL REACTION के कैरेक्टरिस्टिक्स बेसिकली फाइव टाइप के होते हैं, which is evolution of gas, formation of precipitate, colour in change, और उसमें टेम्परेचर का इन्वॉल्वमेंट होता है, और जो चेंज इन स्टेट होती है वो का, उसका इन्वॉल्वमेंट होता है। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आगे। लेट्स टेक सम टॉपिक। इसमें तो फर्स्ट टॉपिक है chemical equation. Very important exam point of view से हम uh, इसको, और इस चैप्टर का बेस भी है CHEMICAL EQUATION। CHEMICAL EQUATION क्या होता है? CHEMICAL EQUATION बेसिकली एक ऐसा मेथड है जो रिप्रेजेंट करता है CHEMICAL REACTIONS के लिए, और विद द हेल्प ऑफ हम इसके हेल्प की वजह से जो हम सिंबल्स एंड फार्मूला बनाते हैं वो, उनका इन्वॉल्वमेंट होता है CHEMICAL EQUATION में। लेट्स टेक सम एग्जांपल, जैसे zinc plus sulphuric acid. Zinc plus sulphuric acid क्या बनाते हैं, zinc sulphate plus hydrogen, zinc sulphate plus hydrogen, और इसी को हम बोल सकते हैं CHEMICAL EQUATION। Zinc plus sulphuric acid क्या बनेगा, इसका प्रोडक्ट बनेगा zinc sulphate plus hydrogen. Now अगर हम बात करें अदर एग्जांपल्स की तो क्या क्या कैसे, लेट्स टेक सम एग्जांपल, जैसे zinc plus H two S O four क्या बनेगा, Z N S O four plus H two, ये क्या है, प्रोडक्ट। और रिएक्टेंट क्या, क्या रिएक्टेंट किसकी वजह से हुआ था, zinc plus H two S O four की वजह से। नाउ ना बात कर लेते हैं, अ, अगर हम, अ, इसको, अ, अभी अनबैलेंस है तो हम इसको अगर हम, अ, बैलेंस करें तो कैसे करेंगे, अ, Z N plus H two S O four है, अब हम इसको बैलेंस करें तो कैसे करेंगे, Z N S O four, uh, plus H two, तो क्या हो गया, बैलेंस हो गया, अ, H two, uh, and S O four, तो, अ, टू प्लस, अ, फोर सिक्स हो गए। अगर हम इसको प्रोडक्ट को जो अनबैलेंस है उसको, अ, अभी बैलेंस करते हैं तो Z N S O four है और प्लस एच टू, तो टू प्लस फोर, अ, सिक्स हो गया, बैलेंस हो गया। तो अब बात करते हैं, लेट्स टेक अनदर एग्जांपल। जैसे, अ, हमने लिया H two plus O two equal to H two, अभी ये अनबैलेंस है, H two plus O two, अभी हम इसको एच टू ओ है, एच टू ओ है, अभी हम इसको बैलेंस करें तो कैसे करेंगे, H two, uh, plus O two, uh, H two plus O two, two, uh, two four हो गए। अभी ये जो प्रोडक्ट साइड है एच टू ओ, तो ये अनबैलेंस है, अगर हम इसको बैलेंस करें तो कैसे करेंगे, यहाँ पे जो एच टू ओ है तो एच से पहले हम टू लगा देंगे तो ये एच टू ओ बैलेंस हो जाएगा। तो ये आई होप, अ, समझ में आता होगा आपको। नाउ अब बात कर लेते हैं अनदर एग्जांपल्स की। तो अनदर एग्जांपल इसमें बेसिकली ये, अ, रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट को ही इसका ही खेल है पूरे चैप्टर में, इन्हीं को हमें, अ, अनबैलेंस से बैलेंस करना होता है और एग्जाम में यही ऐसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अ, ने-, लेट्स टेक सम अनदर एग्जांपल, जैसे, अ, लेट्स टेक अनदर एग्जांपल जैसे, अ, C H O, C H four plus O two, uh, C O two plus H two O, C H four plus O two, uh, C O two plus H two O, तो ये क्या बनाएंगे, अ, ये, अ, रिएक्टेंट करके, अ, C O two plus H two O इनने, अ, प्रोडक्ट फॉर्म करा। तो अगर हम इसको बैलेंस करें अभी, अ, तो कैसे करेंगे, so, uh, you can see the balance, balancing figure of, uh, this, uh, reactant C H two plus O two, uh, C O two plus H two O था, तो हमने इसको बैलेंस करा अभी, तो C, C H two plus O two equal to C O two plus two H two O, two H two O, ये हमने बैलेंस कर दिया है। ना अब बात कर लेते हैं कुछ और टॉपिक्स के बारे में। ना अब बात कर लेते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन के बारे में। कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है? Combination reaction basically, uh, those reaction, uh, which are, uh, which, uh, those reaction in which two or more substance, uh, combine to form a single substance, to form a single substance is called combination reaction. जैसे एग्जांपल लेते हैं, uh, magnesium oxide, uh, sorry, M G plus O two is equal to M G O. तो इसका अगर हम बैलेंसिंग फिगर बनाएं तो two M G O plus O two is equal to two M G O product बनेगा कंबाइन कर करा के, तो ये क्या बनेगा, magnesium plus, plus oxide, magnesium oxide form होगा। ना अब बात कर लेते हैं अनदर एग्जांपल्स की। तो, अ, जैसे H two plus O two H two O, अभी हम इसको अगर बैलेंस करें तो two H two O plus O two, uh, combine करा के क्या बनना है, टू एच टू ओ, मतलब hydrogen plus oxygen equal to water form हो रहा है। तो इसमें हमने देखा कॉम्बिनेशन रिएक्शन कैसे फॉर्म करते हैं कॉम्बिनेशन से। नाउ अब बात कर लेते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होती है? Decomposition reaction, uh, those reactions, uh, in which, uh, compound split up into, uh, two or more parts simpler substance is called, uh, decomposition reaction. Decomposition reaction, uh, basically just opposite है कॉम्बिनेशन रिएक्शन के। एग्जांपल लेते हैं जैसे C A C O three, C A C O three which is calcium carbonate plus, uh, calcium carbonate को अगर हम डिकम्पोज करें तो, uh, हीट के थ्रू अगर हम डिकम्पोज करेंगे तो क्या बनेगा, C A O which is calcium oxide plus C O two, calcium dioxide.
Sorry carbon dioxide, calcium oxide plus carbon dioxide, ये डिकम्पोज होकर, अ, टू पार्ट में, अ, ये, अ, ब्रेक डाउन होकर ये, अ, अपना अपना प्रोडक्ट बनाएँगे। तो C A C O three, अ, हीट होकर अगर हम क-, डिकम्पोज करेंगे तो calcium oxide plus carbon dioxide form होगा। अ, लेट्स टेक अनदर एग्जांपल्स, अ, जैसे, जैसे F E S O four, F E S O four अगर डिकम्पोज कराएँगे तो उसका क्या प्रोडक्ट बनेगा, अ, F E, F E two O three plus S O, S O two plus S O three, which is ferric oxide plus sulphur oxide plus sulphur, अ, trioxide. और हमने इसका, अ, जो, अ, रिएक्टेंट, अ, जो F E S O three, F, F E S O four है, अ, फेरिक सल्फेट, इसको हमने डिकम्पोज करा के, अ, इसको, अ, जो प्रोडक्ट हमने फाइंड करे वो क्या कहते हैं, अ, ferric oxide plus sulphur dioxide plus, अ, सल्फर ट्राइऑक्साइड। तो अभी हमने डिस्कस करा था, अ, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बेसिकली क्या होती है, those reactions in which one element, uh, take the place another element. एक एलिमेंट की जगह पे दूसरा एलिमेंट अगर, अ, उसकी जगह अगर ले लेता है तो वो एक कंपाउंड बना लेता है, और जो कंपाउंड बनता है उसको क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है उस जगह पर। इसी वजह से हम उसको कह-, बोल देते हैं डिकम-, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का अगर हम एग्जांपल लें तो C U S O four plus Z N, Z N S O four plus C U. यहाँ पे आपने नोटिस करा होगा, अ, C U S O four plus Z N, तो जेड एन जो है वो, अ, सी यू की जगह ले रहा है और वो क्या बना रहा है, Z N S O four plus C U, which is, uh, copper sulphate से, अ, zinc sulphate plus copper, copper को, अ, सेपरेट करके, अ, Z N S O four plus C U, अ, बन रहा है। तो इसी को हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ना अब बात कर लेते हैं double displacement reaction. Double displacement reaction basically क्या होता है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में, अ, टू और मोर कंपाउंड, अ, रिएक्ट करते हैं एंड एक्सचेंज होता है उनमें, उनका आयंस को जो आयंस का जो एक्सचेंज होता है, अ, टू फॉर्म में, अ, जो, अ, न्यू कंपाउंड बनाते हैं उसी को हम बोल देते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। एग्जांपल लेते हैं, अच्छे समझाएगा। जैसे, अ, A G N O three, A G N O three, which is silver nitrate plus N A C L, sodium chloride. क्या बने, क्या मतलब एक्सचेंज होगा इसमें, A G C L. A G C L मतलब जो, अ, एन ए सी एल का जो सी एल था वो हमने ए जी के साइड में, ए जी के साथ में कंबाइन करा दिया तो बन गया A G C L which is silver, uh, chloride, silver chloride. And जो एन ए एन ओ थ्री, अब जो एन ए था हमारा एन ए सी एल, उसके सा-, साथ में हमने एन ओ थ्री का कॉम्बिनेशन बना के N A N O three बना दिया, सोडियम निट्रेट। तो ये क्या हो गया, अ, एक्सचेंज हो गया कंपाउंड के आयंस का। तो A G N O three plus N A C L equal to A G C L plus N A N O three, ये, अ, हमारा न्यू प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। तो यही था डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। नाउ अब लास्ट टॉपिक है oxidation and reduction reaction. Oxidation and reduction reaction ये क्या होता है? ऑक्सीडेशन का मतलब, अ, बेसिकली ये है the addition of oxygen to a substance is called oxidation. जब भी ऑक्सीजन का, अ, एडिशन होगा तो हमें, तो वो ऑक्सीडेशन, अ, सब्सटेंस प्रोड्यूस हो, बनेगा मतलब। और जब हम, जब हम हाइड्रोजन को उसी में से अगर हम रिमूव कर देंगे, अ, फ्रॉम अ सब्सटेंस तो क्या, क्या हो जाएगा, अ, तब भी हम ऑक्सीडेशन को, अ, रिसीव करेंगे। वहीं अब अगर हम रिडक्शन की बात करें तो रिडक्शन क्या होता है? रिडक्शन में basically the addition of hydrogen, उसमें हाइड्रोजन का एडिशन करेंगे और सब्सटेंस क्या बनेगा, रिडक्शन हो जाएगा सब्सटेंस का। और अगर हम रिमूव, ऑक्सीजन को रिमूव कर देंगे, अ, फ्रॉम अ सब्सटेंस तो क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, तब भी रिडक्शन हो जाएगा। तो यही था ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। ना अब बात कर लेते हैं कैरोसन। कैरोसन क्या होता है? कैरोसन इज द ऐसी प्रोसेस होती है जो, अ, मेटल, अ, को मतलब, अ, ईट करती है और ग्रेजुअली ज-, जल्दी जल्दी, अ, उसमें जो मॉइस्चर का इफेक्ट पड़ता है केमिकली, तो वो कैरोजन मतलब रस्टिंग हो जाती है उस पर आयरन पे, और वो काई खा के उस पर जंग आ जाती है, उसी को हम बोलते हैं कैरोजन। अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करें तो F E plus O two plus H two O क्या बनेगा, F E two O three plus H two O, मतलब iron plus oxygen plus water. जब आयरन पे वाटर का, वाटर का जब अटैचमेंट होगा, जब आयरन पे वाटर गिरेगा या ऑक्सीजन मतलब हवा लगेगी, तो फिर वो, वो ऑटोमेटिकली उस पर हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड बन जाएगा और उस पर रस्ट आ जाएगी और उस पर जंक लग जाएगी, और इसी वजह से मॉइस्चर और ऑक्सीजन वाटर का कॉम्बिनेशन होता है तब भी जब भी तो आयरन में जंक लगती है। यही होता है कोरोजन। ना लास्ट टॉपिक है रेंसिडिटी। रेंसिडिटी क्या होती है? बेसिकली द कंडीशन, एक ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पे जो एरियल ऑक्सीडेशन के जो द्वारा जो मतलब पैक्ड फूड नहीं होते हैं उनमें कभी भी जो अनप्लीजेंट स्मेल हो जा आने लगती है या फिर ड्यू टू बैड स्मेल वो होता है रेंसिडिटी। रेंसिडिटी इसी वजह से हम लोग जो फूड वूड होता है उसको पैक करके रखते हैं ताकि वजह से, क्योंकि उसमें जो कोई डैमेज नहीं हो या फिर मतलब पॉइजन नहीं हो कोई भी चीज़ फूड या फिर ईटिंग जो मटेरियल होते हैं वो सब, तो उसी को हम बोलते हैं। अगर डेफेन की बात करें, डेफिनेशन की, तो condition produce by aerial oxidation of fat and oil in food marked by unpleasant smell and taste is called rancidity. यही है रेंसिडिटी। अगर हम इसके प्रिवेंशन की बात करें तो कैसे करेंगे? Rancidity can be prevented by adding antioxidant to food containing fat and oil. इसी वजह से हम उसमें जो नाइट्रोजन ऑक्साइड होती है, पैकिंग वाले जो भी चीज़ें आती हैं उनमें नाइट्रोजन ऑक्साइड फिल करते हैं, जिसकी वजह से वो उसमें रेंसिडिटी नहीं लगती है और वो बेकरार मतलब सही रहती है चीज़। सो आई होप आपको चैप्टर पसंद आया होगा। मिनिमम टाइम में मैंने इसको कवर करा था और ये इसका मेन टॉपिक जो थे वो हमने आज क्लियर कर लिया। थैंक यू, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब हिट लगन। Thank you.